सब्सक्राइब करें मेडिशन नौलज हिंदी को सबसे पहले मेडिशन से जुड़ी जानकारी के लिए जो की बनाई गई है जिग्रे निग्रे फार्मासिटी का एललपी जिसको सौट में बोला जाता है एचलेश फार्मा इसके अंदर दवाई की बात के तो सीपो डॉक्समीन प्रियोक्सितिल हंडिर एमजी रहता है और यह दस फोली का पूरा स्ट्रिप रहता है जिसका मुल ले केवन 109 रुपीज रहता है तो यह टेबलेट चोकी यूज होती है बैक्टेल इसकी इंपेक्शन में यूज होने वाली यह टेबलेट है जिसका यूजस क्या है बेनिफिट क्या है साइड रिपेट क्या है कैसे यूज करते है ड्रग कौन कौन सा पाया जाता है सेफटी अपको हन तक देखना तक के अच्छे सीपो हंडेड एमजी डिटी टेबलेट के बारी में सम्कून जानकारी मिल सके तो वीडियो को हम स्टार्ट करते एक छोटा सा इंट्रो के बार सीपो हंडेड एमजी टेबलेट जोकी डिटी टेबलेट जिसको बनाया गया है एक चिनेच पार्मा की दुवारा जिसका पूरा नाम है उग्रेम इग्रेब फार्माशिटी का एललपी और इसके अंदर जो दवाई है वो सीपो डॉक्सिमीन प्रियोक्सिटिल हंडेड तो HSC-400MG-DT tablet जो कि एक Antibiotic Medicine जो कि treatment करती है bacterial skin infection से, bacterial infection से और ये जैसे कि लंच में, urinary tract में, आंक में, कान में, सीनस में, थ्रोट में या स्किन में या कई भी bacterial infection होता तब इसको यूज के जाता है HSC-400MG-DT tablet जो कि लिया जाता है, खाना खाने के बात ताकि आपको पेट में कोई गया सुगरा ना हो, डॉक्टर आपको इसको रिकमेंडेट करते हैं तब तक जब तक आपको बैटर रिजल्ट ना मिले, तो ये bacterial infection में यूज होने वाली ये tablet है, इस tablet को ज़्यादा यूज कर रहे हो, डॉक्टर की सला से यूज ने कर रहे हो, चितना रोज नीड नहीं है उससे भी ज्यादा यूज कर रहे हो, तो कुछ side effect हो सकते है, जैसे कि आपको रसेस हो सकता है, नूजिया हो सकता है, तो ये सब common side effect है, ये आपको हो सकते है, तो इस tablet को लिया जाता है, डॉक्टर की सला से, डॉक्टर जब तक बोले तब तक लेना पड़ता है, इसको पानी के साथ मिक्स करके उसके बाद लिया जाता है, और खाना काने के बाद लिया जाता है, ताकि आपको better result मिले, तो हसे सीपो हंडेड routine required रहता है, वो उसको दी मिलेगा, तो बैक्टर का spreadability नहीं होगा, और बैक्टर का multiplication नहीं होगा, जिसने बैक्टर इंफेक्शन वही बे रुख जाता है, वाचे सीपो हंडेड डीटी टेबलेट के बारी में, अगर आपको कुछ भी डाउट रहे, तो आप हमारे comment section में तब तक के लिए अपना और अपने प्रिवार का ख्याल रखे,